Hello friends, welcome to my YouTube channel. दोस्तों, बिहार पुलिस कांस्टेबल एग्जाम को लेकर के एक नोटिस बहुत ही तेज़ी से वायरल हो रहा है कि जो आपका 21 मार्च को बिहार पुलिस कांस्टेबल का एग्जाम होना था उसे स्थगित कर दिया गया है। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो के माध्यम से हम देखेंगे कि क्या सही में आपका 21 मार्च को होने वाला एग्जाम स्थगित कर दिया गया है, यानी कि रद्द कर दिया गया है या नहीं किया गया है। और फ्रेंड्स, इस वीडियो के माध्यम से हम देखेंगे कि आपका एक्सपेक्टेड कट ऑफ कितना रहने वाला है और अगर आपका 21 मार्च को एग्जाम है तो आपको किन किन बातों पर ध्यान रखना चाहिए। तो सबसे पहले मैं उन कैंडिडेट को बता देना चाहूँगा जिनका एग्जाम 21 मार्च को होना है, उनको सबसे पहले एक बात ध्यान रखना है कि उनको एग्जामिनेशन हॉल में आधा घंटा पहले ही जाना है, जिससे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं कि अभ्यर्थियों का कहना है कि वो समय से पहले परीक्षा केंद्र पर पहुँच गए थे, इसके बाद भी उन्हें प्रवेश नहीं दिया गया और समय से पहले ही गेट बंद कर दिया गया था। यानी कि बहुत सारे एग्जामिनेशन सेंटर पर ऐसा हुआ है कि अभ्यर्थियों को एग्ज़ाम नहीं दिया नहीं दिया गया है, यानी कि कुछ अभ्यर्थियों का एग्ज़ाम छूट गया है, उनका गलती भी नहीं था और वो समय से पहुँचे थे, लेकिन समय से पहले ही गेट को बंद कर दिया गया था और अभ्यर्थियों ने गेट तोड़ने की भी कोशिश किया था, ऐसा न्यूज़ में वायरल हुआ था। तो सबसे पहले मैं आपको बता देना चाहूँगा कि अगर आपका 21 मार्च को एग्ज़ाम है तो आप आधा घंटा पहले जाएँ, जिससे कि आपका यानी कि यहाँ पर ऐसा लफड़ा ना हो। और दूसरी बात यह है कि अगर किसी का यानी कि कोई भी चीटिंग करना चाहेगा या कोई भी धांधली होने का आसार रहेगा तो आपको बहुत पहले ही पता चल जाएगा, यानी कि आपको पहले से ही पता चल जाएगा कि यहाँ पर क्या मसला चल रहा है, जिससे कि आप पहले से ही सतर्क हो जाएंगे। तो सबसे पहले अब देखते हैं हम उस नोटिस के बारे में जो सोशल मीडिया पर बहुत ही तेज़ी से वायरल हो रहा है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि संबंधित लिखित परीक्षा स्थगित किए जाने के संदर्भ में, यानी कि यह स्थगित किए जाने के संदर्भ में यह नोटिस है कि केंद्रीय चयन परिषद यानी कि सिपाही भर्ती विज्ञापन संख्या पाँच दो हज़ार बीस से संबंधित बिहार पुलिस संगठन में परीक्षा के पद पर भर्ती हेतु दिनांक 21 मार्च 2021, यहाँ पर आप देख सकते हैं डेट 21 मार्च 2021 को निर्धारित दोनों पालियों की लिखित परीक्षा परिहार कारणवश स्थगित की जाती है। यानी कि यहाँ पर ये बता रहे हैं कि अपरिहार्य कारणवश स्थगित की जाती है और उक्त लिखित परीक्षा की नई तिथि सूचना की अलग से प्रकाशित की जाएगी। यानी कि जो परीक्षा होना है 21 मार्च को, उसके लिए जो नई परीक्षा तिथि है उसे अलग से प्रकाशित की जाएगी। तो फ्रेंड्स, यह आप देख सकते हैं कि यह आज का ही न्यूज़ है, यानी कि 8 तारीख का न्यूज़ है। यहाँ पर आप देख सकते हैं यह 8 मार्च की न्यूज़ है कि आपका जो एग्ज़ाम होना है उसे रद्द कर दिया गया है। लेकिन ऐसा नहीं है फ्रेंड्स, जो आपका 21 मार्च को एग्ज़ाम होना है उसे स्थगित नहीं किया गया है, क्योंकि मैंने इसके पीछे चेक भी किया है। तो सबसे पहले मैं आपको बता देना चाहूँगा कि अगर आप चाहते हैं इसको चेक करना कि आपका एग्ज़ाम सही में स्थगित हुआ है कि नहीं हुआ है, तो आपका सबसे पहले आपको बिहार पुलिस कांस्टेबल की वेबसाइट पर, यानी कि बिहार पुलिस के वेबसाइट पर जाना है और वहाँ पर अगर आप कोई नोटिस इसके संदर्भ में देखेंगे, यानी कि ऐसी अगर नोटिस अगर आपको वहाँ से मिल जाएगी तो आप समझ लीजिए कि आपका एग्ज़ाम कैंसिल हो गया है। लेकिन मैं इसमें यानी कि बिहार पुलिस कांस्टेबल के वेबसाइट पर गया था और वहाँ पर देखा कि कोई भी ऐसी नोटिस नहीं है जिसमें यह लिखा हो कि आपका एग्ज़ाम रद्द हुआ हो, या ऐसी भी मतलब कोई नोटिस नहीं है जो आज यानी कि 18 मार्च को आपका आया हो। तो फ्रेंड्स, इससे साफ जाहिर होता है कि आपका जो एग्ज़ाम होना है वह 21 मार्च को होना ही तय है और यह रद्द नहीं हुआ है। और यह बहुत सारे यानी कि यह न्यूज़ जो है वह आपका फेक है और इसे सोशल मीडिया पर यूँ ही वायरल किया जा रहा है। यह न्यूज़ 100% फेक है। तो फ्रेंड्स, आप इसके पलड़े में ना पड़े और आप अपना एग्ज़ाम ज़रूर देने जाएं। और फ्रेंड्स, यहाँ पर यानी कि आपके एग्ज़ाम में यानी कि जो 14 मार्च को एग्ज़ाम हुआ है इसमें धांधली हुआ है, ये तो आपको पता ही होगा। और यहाँ पर हम, मैं बता देना चाहूँगा कि जो आपका 21 मार्च को एग्ज़ाम होना है उसके लिए लगभग में 5 लाख कैंडिडेट पार्टिसिपेट करेंगे, यानी कि 5 लाख कैंडिडेट को यह एडमिट कार्ड जारी किया गया है। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि केंद्रीय चयन कांस्टेबल की ओर से आयोजित बिहार पुलिस परीक्षा 2021 के लिए यानी कि रविवार को आयोजित हुई थी। इसमें आरजेडी की परीक्षा से सवाल उठाया गया था, यानी कि यह सवाल उठाया गया था जो मतलब चीटिंग हुआ है उसके संदर्भ में आरजेडी के द्वारा सवाल उठाया गया था, लेकिन इस पर कुछ भी जवाब नहीं मिला है। और इन्होंने कहा है यानी कि पार्टी अपने अगले ट्वीट में लिखा है कि सरकार बताए अगर यह सच है तो ऐसा क्यों है और किसके इशारे पर हो रहा है, इसका दोषी कौन है, या क्या सरकार एक परीक्षा पारदर्शी तरीके से नहीं करा सकती है। तो ऐसा जवाब मांगा गया है। और यहाँ पर यह भी कहा गया है कि यहाँ पर युवाओं के साथ खिलवाड़ किया जा रहा है, यानी कि जो आपका पेपर है जो 14 मार्च को हुआ था वह बहुत पहले से ही वायरल था, यानी कि वह पहले से ही किसी को 2 क्वेश्चन, किसी को 10 क्वेश्चन या किसी को 100 क्वेश्चन, ऐसे मतलब जो जितना खरीदने वाला था वो खरीदा रखा था, यानी कि यह क्वेश्चन बहुत पहले से ही वायरल था। और फ्रेंड्स, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपका जो एग्ज़ाम होना है उसके लिए लगभग में 5 लाख कैंडिडेट इस बार पार्टिसिपेट करेंगे। और इससे पहले जो आपका एग्ज़ाम हुआ है उसके लिए 6 लाख कैंडिडेट ने एग्ज़ाम दिया था। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर सबसे पहले हम देख लेते हैं, यानी कि अब हम देख लेते हैं कि आपका जो एक्सपेक्टेड कट ऑफ है वह कितना रहने वाला है। तो यहाँ पर सबसे पहले मैं आपको बता देना चाहूँगा कि जो आपका एग्ज़ाम हुआ है 14 मार्च को, उसमें लगभग में साढ़े छः लाख है, यानी कि लगभग में छः दशमलव तीन लाख लोगों को एडमिट कार्ड जारी किया गया था, जिसमें से छः लाख कैंडिडेट ने एग्ज़ाम दिया था। और अभी आपका पाँच लाख कैंडिडेट और एग्ज़ाम देंगे, यानी कि आपका पाँच लाख है, यानी कि टोटल आपका ग्यारह लाख कैंडिडेट एग्ज़ाम देंगे बिहार पुलिस का।
और इसमें यानी कि यहाँ पर अगर देखा जाए जो आपका एग्ज़ाम लेवल है तो एग्ज़ाम लेवल जो है वह बहुत ज़्यादा हार्ड था, यानी कि जो चौदह मार्च को आपका एग्ज़ाम था वह बहुत ही ज़्यादा हार्ड था, जिसके वजह से यहाँ पर लोगों का कहना है, यानी कि कैंडिडेट का कहना है कि कोई बोला थर्टी या कोई बोला फोर्टी अटैम्प्ट किया था, और मैक्सिमम लोगों ने जो बोल रहा है, बोले हैं वो ये बोल रहे हैं कि पचास से साठ के बीच में ही कर पाए हैं, साठ से ज़्यादा कोई नहीं बता रहा है कि मेरा अटैम्प्ट हुआ है। तो इस हिसाब से यहाँ पर मैं आपको बता देना चाहूँगा कि यहाँ पर आपका जो कट ऑफ है वह भले ही एग्ज़ाम का लेवल हार्ड था, लेकिन आपका जो कट ऑफ है ना वो ज़्यादा ही जाएगा। इसका जाने का रीज़न यह है कि इस पेपर में धांधली जम के हुई है, और अगर धांधली हुई है यानी कि क्वेश्चन पहले से ही वायरल हुआ है, तो इस हिसाब से जो भी मतलब धांधली किए हैं उनका नंबर तो अच्छा ही आएगा, यानी कि उनका मार्क अच्छा ही जाएगा। उस हिसाब से अगर देखा जाए तो अगर आप जनरल से बिलोंग करते हैं तो आपका जो कट ऑफ है वह सत्तर से तिहत्तर के बीच में जाएगा। और फ्रेंड्स अगर आप ओबीसी से बिलोंग करते हैं तो ओबीसी वालों का अड़सठ से बहत्तर के बीच में जाने का संभावना है, यानी कि आप बोल सकते हैं कि अड़सठ से इकहत्तर के बीच में आप कह सकते हैं कि ओबीसी का जाएगा। और फ्रेंड्स अगर आप अगर आप बीसी कैटेगरी फर्स्ट से बिलोंग करते हैं, यानी कि बीसी फर्स्ट से बिलोंग करते हैं, तो आपका यहाँ पर जो कट ऑफ है वह पैंसठ से अड़सठ के बीच में जा सकता है ऐसा। और अगर आप देख सकते हैं अगर आपका बीसी सेकेंड है, यानी कि बीसी सेकेंड कैटेगरी से अगर बिलोंग करते हैं तो आपका जो कट ऑफ है वह बासठ से पैंसठ के बीच में जाने का संभावना है। और फ्रेंड्स अगर अगर आप S C S T category से बिलोंग करते हैं तो आपका जो कट ऑफ है वह फिफ्टी एट से फिफ्टी एट से सिक्सटी वन के बीच में आपका जाने का संभावना है। यानी कि अगर आप एस सी या एस टी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आपका फिफ्टी एट से सिक्सटी वन के बीच में जाने का संभावना है। तो फ्रेंड्स मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर जिन भी कैंडिडेट का एग्ज़ाम 21 मार्च को होना है उनको आप यह बता दें कि आपका जो एग्ज़ाम है वह होना ही है, और जो सोशल मीडिया पर न्यूज़ फैलाया जा रहा है, यानी कि जो नोटिस फैलाया जा रहा है वह बिल्कुल फेक है, इसके पलड़े में आप ना पड़े और आप अपना एग्ज़ाम देने ही जाएं और आधा घंटा पहले ही जाएं। तो फ्रेंड्स उम्मीद करता हूं कि आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि हमारी आगे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। और कमेंट करके हमें मोटिवेट ज़रूर करें जिससे कि हमें हौसला मिलता है, यानी कि हौसला बढ़ता है हमारा। तो फ्रेंड्स thanks for watching, मिलते हैं फिर किसी वीडियो के साथ। Wish you all the best.